हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का विशेश महत्व दिया जाता है भगवान शुरीहरी को अतिप्रिया होने से इसे घर पर लगाना शुब है माना जाता है तुलसी के पत्ते के बिना भगवान विश्नु की पूजा अधूरी होती है जोतिश ववास्तु शाष्त्र के अनुसार इसके पत्ते से कुछ उपाय करने से घर में साकारात्मक उर्जा का संचार होता है लडाई जगडे दूर होकर घर का मौहौल खुश्नुमा बना रहता है तो चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में घर में नाकारात्मक उर्जा होने से बनते काम बिगडने लगते हैं हर बार काम में हार का मूह दिखना पड़ता है साथ ही कारोबार वा नौकरी में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है ऐसे में तुलसी के पांच पत्तों को तक्ये के नीचे रख कर सोने से लाब होता है इससे घर में फैली नाकारात्मक उर्जा साकारात्मक में बदल जाएगी साथ में कारोबार वा नौकरी से जुड़ी परिशानिया दूर हो आर्थिक स्तिती मजबूत होगी अगर आप किसी चीज को पाने की इच्छा रखते हैं तो इसकी लिए तुलसी के पांच पत्तों को लाल रंग के काजल में लपेटें फिर अपनी मनोकामना बोल कर उसे पूजा घर में रख कर रोजाना पूजा करें इससे आपकी किस्मत जल्द ही खुलेगी अकसर पत्ती पत्ती में नोकचोग होती रहती है मगर कहीं लड़ाई हद से जादा बढ़ जाए तो इसके पीछे का कारण वास्तु दोश हो सकता है इसके लिए पत्ती पत्ती को तुलसी के पांच पत्तों को हमेशा अपने पास रखना चाहिए इससे कपल के बीच का मन मटाओ दूर हो जाता है और रिष्टे में मीठास आती है आप जिस भी जगा पत्तुलसी के पत्तों को रख रहे हैं उसे हर 24 घंटे यानी एक दिन के बाद बदलते रहें लगातार 21 दिनों तक इस उपाय को करने के बाद इन पत्तों को नदी में प्रभाहित कर दें इससे घर में अन वधन की कभी कमी नहीं होगी